नमस्कार दोस्तों, ssc gd constable की final cut off को लेकर बहुत सारे बच्चों के दिमाग में कुछ डाउट्स हैं। बहुत सारे बच्चों का ये मानना है कि जो आपने कट ऑफ बताई है सर, वो कट ऑफ है ना कम बताई गई है, आपने कहीं पर बताई है तीन नंबर तो कहीं पर साढ़े चार तो कहीं पर साढ़े पांच नंबर। बट हमें ये लगता है कि जो कट ऑफ है ना वो आप किसी भी स्टेट की बात कर लो छह से सात नंबर ऊपर जाएगी, और अगर इससे कम किसी के नंबर है तो वो मेडिकल देने ना जाए, ठीक है। सो आज कट ऑफ के इसी सच के ऊपर आपके सामने हम बात करेंगे, आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे और आपको ये बताएंगे कि आखिर में कट ऑफ कम क्यों जाएगी, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सवाल था जो आप कॉमन कह रहे हो कि कट ऑफ सात से आठ नंबर किसी भी स्टेट से चले जाओ आपकी बढ़ेगी, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूं अंडमान की, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार की, ठीक है भाई। अंडमान निकोबार के अंदर अभी कैंडिडेट अवेलेबल है पांच, number of vacancy, number of vacancy है तीन। बच्चे तीन को तो लेना है जिनको नौकरी मिलेगी, दो को बाहर करना है। क्या दो बच्चों को बाहर करने के लिए छह से सात नंबर की कट ऑफ ऊपर जाएगी? पहली बात, ठीक है। तो पहली बात तो यही हो गई कि दो बच्चों को बाहर करने के लिए छह से सात नंबर की कट ऑफ ऊपर नहीं जाएगी, तो पहला दावा यहीं पर आपका गलत हो गया। दूसरी बात कि यहां पर जो कट ऑफ बढ़ी थी ना वो पॉइंट्स के ऊपर ही ऊपर गई थी, ठीक है। अगर आप फिजिकल की और मेडिकल के लिए और रिटर्न के बाद की जो कट ऑफ को अगर आप चेक करते हो, ठीक है, तो यहां पर अगर आपकी पॉइंट्स में ऊपर जा रही है, ठीक है, तो दो बच्चों को निकालने के लिए आप एक नंबर वन पॉइंट थ्री नंबर भी अगर ऊपर कर दोगे, इससे भी ये बच्चे जो होंगे ना बाहर हो जाएंगे यहां पर, ठीक है। इनके लिए छह और सात जाने की जरूरत नहीं है। तो पहली बात तो ये कि सभी स्टेट्स के अंदर कट ऑफ पांच से छह नंबर, छह से सात नंबर ऊपर जाएगी, ये दावा आपका गलत है। क्योंकि यहां पर ये मैंने आपको पहला तो सवाल ये बताया है कि स्टेट टू स्टेट आपकी जो कट ऑफ है वो डिफर करेगी, ठीक है। अब आप में से बहुत सारे कहेंगे सर आपने अंडमान का एग्जाम्पल ले लिया, किसी और स्टेट का आपको एग्जाम्पल लेना चाहिए था, ये तो आपने ऐसा चूज कर लिया जहां पर बच्चे भी और वैकेंसीज भी ऑलमोस्ट बराबर है। डोंट वरी। अब हम बात करते हैं आपके बिहार के बारे में, ठीक है, बिहार के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए बिहार के बारे में बात करेंगे। अगर मैं बिहार की बात करूं तो अगर मैं यहां पर बात करता हूं वैकेंसी की तो ग्यारह सौ छियालीस, ठीक है, कैंडिडेट अवेलेबल। अगर मैं बात करता हूं कैंडिडेट जो अवेलेबल हैं वो कितने हैं, तीन हजार चार सौ अड़तीस कैंडिडेट अवेलेबल है ग्यारह सौ छियालीस वैकेंसी के ऊपर, ठीक है। इतनी बात यहां पर हो गई, इतने कैंडिडेट अवेलेबल है मेडिकल जो देने जाएंगे और इतनी आपके पास वैकेंसी है टोटल, ठीक है। अब बात करते हैं आप सारे लोग मेडिकल देने चले गए, ठीक है, आप सारे लोग मेडिकल देने गए हो और वहां पर जो रेशियो है वो मैं मानता हूं कि आपका कितना परसेंट है भाई, यहां पर सत्तर प्रतिशत का मैं आपका रेशियो मान लेता हूं कि ना सिक्सटी ना फोर्टी ना फिफ्टी, कि सत्तर प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो पास करके आएंगे। किसको करके आएंगे? मेडिकल को। दूसरी बात मैं बताना भूल गया, ये ग्यारह सौ छियालीस जो वैकेंसी है ये ऑल कैटेगरी जी रीजन की है भाई आपकी, ओनली जी रीजन की, ठीक है। ये नक्सल की या आपकी बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की नहीं है, ये सिर्फ ग्राउंड रीजन जो है उसकी है और इतने कैंडिडेट ग्राउंड रीजन के ऊपर आपके अवेलेबल हैं जो मेडिकल के लिए, ठीक है। चलिए अब तीन हजार चार सौ अड़तीस, तीन हजार चार सौ अड़तीस बच्चे टोटल हैं। इनके 70% बच्चे ऐसे होंगे जो कि आपका क्या कर लेंगे, आपको मेडिकल में पास कर लेंगे। 30% तो बच्चे हर बार मेडिकल में निकलेंगे ही निकलेंगे, ये बिल्कुल, अ, जो है फिक्स एक रेशियो रहता है। कई बार 70 का बेहतर, कई बार इससे कम, इससे ज़्यादा नहीं निकलते, ठीक है। सो यहाँ पर आपके पास हो गए हैं, कितने हो गए, 2410, ठीक है। 2410 स्टूडेंट ऐसे होंगे आपके टोटल क्या होंगे जो क्या करेंगे, आपके मेडिकल को पास करेंगे, ठीक है भाई। 2410 स्टूडेंट मेडिकल को यहां पर आपका पास कर लेंगे। अब 2410 स्टूडेंट में से, ठीक है, अब ये मेडिकल पास में से नौकरी कितनों को मिलेगी ये सोचने वाली बात है। नौकरी आपको मिलेगी 1146 को। इस टोटल में से मैं 1146 को माइनस कर देता हूं, ठीक है भाई। नौकरी तो वैकेंसी जितनी उतने ही बच्चे लेंगे, अब पास तो यहां पर 50,000 हो जाओ, 50 थोड़ी ना मिलेगी, ठीक है। तो यहां पर डिफरेंस कितना आ गया, 1264 का, ठीक है। अब ये कैंडिडेट जो हैं बारह इनको क्या करना है, बाहर करना है, ठीक है। अब बारह देखना 3438 में से घटते घटते कितने आ गए, बारह आ गए। चलिए अब एक बात करते हैं कि आपकी जो कट ऑफ थी, ठीक है, आपकी जो फिजिकल के लिए कट ऑफ गई थी, फिजिकल के लिए अगर मैं बात करता हूं आपकी, तो कट ऑफ कितनी गई थी आपकी, मैं कहता हूं इकसठ नंबर आपकी कट ऑफ गई थी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ठीक है। अनरिजर्व कैटेगरी की मैं सिंपल एक बात बता रहा हूं आपको, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं बात करता हूं आपकी फाइनल कितनी गई, चौसठ, ठीक है। फाइनल कितनी गई, चौसठ, मतलब प्लस तीन नंबर, ठीक है। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए आपका प्लस तीन नंबर यहां पर बढ़े हैं, ठीक है। अब अगर मैं सपोज करता हूं कि मुझे नहीं पता कि भाई आपकी क्या कट ऑफ रही होगी या क्या नहीं रहेगी, अगर मैं एक एवरेज कट ऑफ सारी निकालता हूं तो मैं यहां पर इसको मैं मान लेता हूं कि इस सारी वैकेंसी के लिए पहले इकसठ जो थी आपकी, ये एवरेज थी आपकी, जितनी भी कैटेगरी थी आपकी जी रीजन की, उनके लिए मैंने एक एवरेज आपकी मैं मान लेता हूं कि इकसठ आपकी कट ऑफ रही होगी, ठीक है, एग्जाम्पल, ठीक है। अब यहां पर 1146 बच्चों थे, इकसठ आपकी थी, इनका तीन गुना आपको लेना था, कितना, 3438, और यहां पर जो कट ऑफ बढ़ गई है वो कितनी बढ़ गई है, मान लो फाइनल मैंने मान लिया चौसठ नंबर आपकी बढ़ गई है, ठीक है। इकसठ थी और चौसठ होगी एवरेज मैंने मान लिया सारे रीजन के लिए, ठीक है, हर कैटेगरी आ गई इसमें, ठीक है। अब यहां पर 1146, 1146, 1146, तीन गुना ऐसे ही बने, ठीक है। तो यहां पर मान लो इकसठ था और तीन गया, तो मतलब कि हर 1.5 नंबर पर, हर 1.5 नंबर पर आपके हजार स्टूडेंट, ग्यारह सौ छियालीस से 1200 स्टूडेंट, मतलब कि 1.5 नंबर पर 1200 स्टूडेंट आपके ऐसे थे जो आपके ऐड होते चले गए, ठीक है। इकसठ था, अगला 1.5 नंबर बढ़ाया 1200 ऐड हो गए, अगला 1.5 बढ़ाया 1200 बच्चे ऐड हो गए। तो मैं कहता हूं कि एवरेज बेस के ऊपर 1.5 नंबर के ऊपर हजार हजार बच्चे आपके ऐड होते जा रहे हैं, ठीक है। कितने? हजार बच्चे। अब आपको करना क्या है, 1200 ही बाहर निकालने हैं। आपके 1.5 आप ऐड करते हो तो आप 1200 बच्चे निकालते हो बाहर। अब अगर 1200 बाहर करने हैं तो आप मैक्सिमम कितने आप ले पाओगे, ठीक है। मैं कहता हूं इसका आप डबल कर दो, नहीं तीन गुना कर दो, पांच तीन पंद्रह, फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। आप फाइनल कट ऑफ को 4.5 नंबर ऊपर जो है वो बढ़ा दो। अगर जिसके 4.5 नंबर ऊपर है ये जो 1200 बच्चे हैं बाहर हो जाएंगे, ठीक है। अब मैंने कट ऑफ में क्या बताया आपका, जी रीजन के लिए आपका मैंने बताया 4.7 आपकी मैक्सिमम जा सकती है, यहाँ पर 4.5 मैं 4.7 आपको बिहार के लिए बता रहा हूँ। अब ऐसे में बच्चे कह रहे हैं 6 नंबर ऊपर जाएगी, तो क्या इन जो डेढ़ नंबर पे 1200 बच्चे ऐड हो सकते हैं एवरेज बेस के ऊपर, तो क्या 4.7 पर इतने नंबर बढ़ने पर क्या 1200 बच्चे बाहर नहीं हो सकते? मतलब कि ये तो इसका तीन गुना बढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है। जब तुम डेढ़ नंबर पर 1200 अंदर डाल सकते हो, हर डेढ़ नंबर पर एक 1200 फिर एक 1200, तो क्या तुम तीन गुना कर कर इसका तीन गुने से भी ज्यादा कर कर 1200 बाहर नहीं होंगे? डेफिनेटली आपके 1200 बच्चे जो है वो बाहर हो जाएंगे, और उन्हीं की वजह से जो कट ऑफ है वो स्टेट वाइज, जो भी जो आपके स्टेट वाइज होंगे उनमें सारे ये रेशियो चेक करने के बाद ही आप ये बता सकते हो कि कितने कितने ऊपर जाएंगे। इसीलिए जिनने भी आपको ये कहा है कि 6 नंबर, 7 नंबर, 8 नंबर, 10 नंबर से ऊपर ना हो, तो वो यहां पर गलत है, क्योंकि बिहार का पूरा एनालिसिस मैंने आपके सामने कर दिया है कि कैसे कैसे कट ऑफ ऊपर जाएगी, ठीक है। चलिए अब अगर मैं बात कर लेता हूं कि बहुत सारे बच्चों ने कहा है कि प्रीवियस ईयर के अंदर जो आपकी कट ऑफ है वो ज़्यादा बढ़ी थी, इस बार मत करिए। प्रीवियस ईयर के अंदर बिहार की कट ऑफ गई थी छिहत्तर नंबर, ठीक है। तो इस बार का और उस बार का बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। पिछली बार आप अगर कैंडिडेट्स के मार्क्स देखोगे, ठीक है, तो मार्क्स जो उनके थे ना वो वल्ला मार्क्स थे उनके। वल्ला का मतलब है बिल्कुल शानदार, ठीक है, क्यों नेगेटिव नहीं थी उस समय में, ठीक है। और इस बार भाई नेगेटिव थी, और जो एग्जाम का लेवल था वो हार्ड लेवल था, क्योंकि फर्स्ट टाइम नेगेटिव की वजह से जितने भी बच्चे जो एग्जाम में उतरे थे उनको कहीं ना कहीं मन में ये डाउट था सोल्व करें ना करें। फिफ्टी फिफ्टी पे भी वो टिक मार के आए हैं और उनकी नेगेटिव खा के आए हैं, ठीक है। जिस बच्चे के अस्सी नंबर आ सकते थे वही नेगेटिव की वजह से पैंसठ नंबर तक भी, सत्तर नंबर तक भी लेके आया है, और ये सब आपके सामने है। तो इस बार और पिछली बार में बहुत ज़्यादा डिफरेंट आपको डिफरेंस जो है वो यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि अब मेडिकल देने मत जाओ जिनके चार नंबर ऊपर है। मैं कहता हूं जिनके भी बिहार से मैक्सिमम जी रीजन से अगर आपकी अनरिजर्व की 4.5 तक भी अगर ऊपर नंबर है आपके मैक्सिमम, ठीक है, मैक्सिमम, और अगर मिनिमम मैंने यहां पर आपको बताया था 3.3 से लेके 4.7 तक अगर आपके नंबर ऊपर है तो आप चले जाओ, बाकी आप वीडियो में देख सकते हो, अभी मुझे ध्यान नहीं एग्जैक्ट ये वाली वैल्यू क्या थी। सो आप लगभग इतनी रही होगी, ठीक है। तो आप उसके अकॉर्डिंग आप मेडिकल देने जाओ, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी होंगे ना वो यहाँ पर बच्चे मेडिकल पास कर लेंगे तो पक्का उनकी बात है कि उनका भी कट ऑफ में नाम हो जाएगा। अब बात करते हैं बच्चे कह क्यों रहे हैं। अब देखिए सभी की जॉब लेने की जरूरत है, सभी चाहते हैं मुझे जॉब मिले, ठीक है। अब मैंने यहां पर आपको बताया था तीन हजार चार सौ अड़तीस, सत्तर प्रतिशत बच्चे यहां पर पास होते हैं और बचते कितने हैं, चौबीस सौ दस। क्या बचे थे हमारे पास था चौबीस और चौबीस सौ दस, ठीक है। अब मैं क्या चाहूंगा कि मैं चाहूंगा यहां पर तीन हजार में से जितने भी कम हो, ठीक है। मैं कहता हूं कि तीन हजार चार सौ थे, मैं कहता हूं यहां पर तीन हजार जाएं, मेरी बातों से आप कितने कम हो जाएं, चार सौ बच्चे कम हो जाए, ज्यादा नहीं चार सौ कम हो जाए। तो यहां पर सात या इक्कीस, मतलब आप बच्चे कितने हो गए, इक्कीस सौ बच्चे, ठीक है। इक्कीस सौ में ग्यारह सौ छियालीस आप करोगे तो चार पांच नौ और यहां पर नौ सौ चौवन आपका, ठीक है, नौ सौ चौवन आपका यहां पर हो गया। तो जो पहले बारह सौ के करीब आ रहा था अब वो आपका कितना हो गया, नौ सौ चौवन में बच्चे रह गए। अब नौ सौ चौवन बच्चों को अगर बाहर करना है तो कट ऑफ आपकी और ज्यादा डाउन जाती जाएगी, जितने बच्चे कम, अगर यहां पर पांच बच्चे होंगे तो कट ऑफ पॉइंट्स में ही ऊपर जाती जाएगी, ठीक है। सो उन बच्चों का एक मेंटेलिटी सेट है कि अपने को जॉब लेनी है ना तो भीड़ को छांटो, सबसे पहली बात यही है। सो वही भीड़ आपकी यहां पर छटने का काम हो रहा है। सो आप किसी की बातों में मत आए, अगर आपने पास किया है तो मेडिकल देने आप जरूर जाइएगा, ठीक है। ये मेरी पर्सनल एडवाइस है आप सभी को। कट ऑफ का एनालिसिस मैंने आपको बताई दिया किस बेस पर किया गया है। आज मैंने आपको मेथड भी समझा दिया, कैसे कैसे आपको सारी चीजें भी बता दी हैं, और होप सो आपको भी ये समझ में आ गया होगा कि कट ऑफ खेल कैसे खेलेगी। पिछली बार नंबर ज्यादा थे, कट ऑफ भी ज्यादा थी आपकी, उसी के अकॉर्डिंग ही सारी चीजें बढ़ी थी, और इस बार के अकॉर्डिंग ही आपकी सारी चीजें देखते हुए ही, अब मान लो आपने तीन नंबर ऊपर लिए हैं, मैक्सिमम जो बच्चों के रेंज है वो इन्हीं तीन के आसपास ही घूम रही है कि एक नंबर भी ऊपर बढ़ा देते तो ये डाउन हो जाते, बच्चे निकल जाते, ऐड ही नहीं होते। सो उन्हीं के सारी चीजों के ऊपर ही आपकी कट ऑफ है जो उनका खेल चलता है, ठीक है। अब बात करते हैं, बहुत सारे के बच्चों के सवाल है कि हमें जॉब में कौन सी पोस्ट मिलेगी, इतने नंबर है, इतने नंबर है। तो देखिए पोस्ट के ऊपर अभी काम चल रहा है, उसको बनाना बहुत मुश्किल काम है, ठीक है। मैं नहीं, कोई भी अभी नहीं बता पाएगा, लेकिन मैं उनके ऊपर काम कर रहा हूं, आपके नंबर सब है जितने भी हैं उनको कर रहा हूं, जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया उसके ऊपर काम कर रहे हैं, कितने परसेंट पास होंगे, उसके बाद ही हम बता पाएंगे कि हाँ इतना होगा। लेकिन यहां पर जो भी मेडिकल पास कर लेगा और इन ग्यारह सौ छियालीस की रेंज में आता है, ठीक है, वो यहां पर मानकर चल सकता है, उसको जॉब तो मिलनी मिलनी है। मान लो उसने पहले सीआईएसएफ डाला है, लास्ट में बीएसएफ डाला है, तो सीआईएसएफ नहीं तो बीएसएफ मिल जाएगी, ठीक है, बट मिलेगी तो जरूर ना, मतलब उसको लड्डू खाने को जरूर मिलेगा, चाहे वो मोतीचूर का मिले या फिर उसको बेसन का लड्डू मिले, ठीक है, लड्डू जरूर मिलेगा यहां पर। तो सबसे पहली सेटिस्फैक्शन ये होनी चाहिए कि हाँ मेरे पास जॉब है। सेकंड सेटिस्फैक्शन होनी चाहिए कि बेरोजगारी का तबका हट गया। तीसरा जो आपका मोटिव होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि first job then try for higher job. पहले एक जॉब ले लो, उसके बाद हायर जॉब के लिए मैं ट्राई करूंगा। यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको पकड़ दिया, जकड़ के बांध दिया कि भाई आप आ गए तो आप अब ना एसएससी की तैयारी करोगे, ना सीजीएल की करोगे, ना सीएचएसएल, सीपीओ, यूपी पुलिस, किसी की नहीं करोगे। भाई आगे बढ़ने का नाम ही जिंदगी है। एक पैड़ी पकड़ो और ऊपर चढ़ जाओ, एक पैड़ी पकड़ो ऊपर चढ़ जाओ। तो यही काम आपको करना है, ठहरना नहीं है, बहता पानी बनना है, बहते जाओ, बहते जाओ, बहते जाओ, जब तक कि आपके अंदर ताकत, स्ट्रेंथ और एबिलिटी है, ठीक है। सो होप सो आपके सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ही बना है, आप उसके अंदर अपने सवाल पूछिए, अपना गुस्सा बताइए, अपने विचार बताइए। वही एक मीडियम है हमें एक दूसरे को जानने का, एक दूसरे को समझने का, एक दूसरे के सवाल, डाउट्स, प्रॉब्लम्स को जानने का, या एक दूसरे के साथ इंटरचेंज अपने जो, अपने जो व्यूज हैं, अपने जो आइडियाज, थॉट्स हैं, उनको करने का, ठीक है। सो अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, नमस्कार।